Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Shorthand helpline में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिक्टेशन, जिसकी स्पीड होगी 80 शब्द प्रति मिनट। और यह डिक्टेशन लिया जाता है दैनिक जागरण संपादकीय से, और इस डिक्टेशन को आप यहाँ से लिखकर हमारी वेबसाइट पर ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कहाँ आप ट्रांसलेट कर सकते हैं यदि आप मेंबर हैं तो। यदि आप मेंबर हैं तो बाकी सारे डिक्टेशन और स्पीच आपको Telegram पेड चैनल पर दिया जाता है, तो वहाँ से आप डिक्टेशन की प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन इसको भी आप हमारी दूसरी वेबसाइट पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। सबसे पहले आपको हैप्पी स्टेनो सर्च करना है एंड उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा, चूँकि मैंने पहले से ही लॉगिन किया है इसलिए आपको ऐसे शो हो रहा होगा। स्टेनो टेस्ट में जाएं एंड लैंग्वेज में मंगल सिलेक्ट करें, चूँकि मंगल में फीड किया गया है। न्यूज़ एक ही टॉपिक आपको दिखेगा क्योंकि ये यूट्यूब के डिक्टेशन के लिए ये वेबसाइट रखी गई है। पैराग्राफ में आपको डेली न्यू अपडेट होता है तो एक ही डिक्टेशन दिखेगा। स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक करें। चूँकि आप यहाँ यूट्यूब से लिख रहे हैं इसलिए आपको यहाँ प्ले करने की ज़रूरत नहीं है। ओके पर क्लिक करें और लैंग्वेज सेलेक्ट करें। चूँकि मैंने मुझे गेल में टाइप करना है तो मुझे सिलेक्ट करना है इंडिक इनपुट थ्री। ओके, तो चलिए डिक्टेशन को थोड़ा सा टाइप करते हैं और फिर रिजल्ट देखते हैं। शरद पवार ने एक बार फिर न केवल विपक्षी दलों को झटका दिया बल्कि उन्हें आईना भी दिखाया। इस बार उन्होंने उन दलों की क्षुद्रता भरी राजनीति की पोल खोली जो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री की डिग्री को मुद्दा बनाने की हास्यास्पद कोशिश कर रहे रहे। चलिए ये भी बता देते हैं कि बैक स्पेस काम करता है, तो आप अगर गलत हो जाए तो बैक कर सकते हैं। वैसे मैंने बहुत सारी गलतियां की हैं तो आपको रिजल्ट समझ में आएगा अच्छे से। तो चलिए सबमिट करते हैं। अगर आप टाइम से पहले कर लेते हैं तो एंड टेस्ट पर क्लिक करें। यदि आप नहीं कर पाते हैं तो ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा और आपका रिजल्ट आपका शो हो जाएगा। जो मेंबर नहीं है, मेंबर बनना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन चेक करें, स्टार्टिंग में ही लिंक दी गई है, वहाँ से आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर पाएंगे और डिटेल के लिए पूछिए या फिर डेमो के लिए पूछिए या फिर कोई भी इंक्वायरीज़ हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करके वहाँ से हमें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं।
शरद पवार ने एक बार फिर न केवल विपक्षी दलों, यहाँ तक तो मैंने सही टाइप किया था और झटका की जगह झटना लिख दिया है, तो यहाँ पे शो हो रहा है ग्रीन कलर में, ये जो ग्रीन कलर में मैंने टाइप किया है वो शो हो रहा है, और यहाँ पे ये पिंक कलर का ये सही है, यानी कि मैंने इसकी जगह पे ये लिख दिया है, झट झटका की जगह झटना दिया, कॉमा <coughs> बल्कि उन्हें, तो बल्कि में हाफ कैरेक्टर आया है, जो कि इन स्क्रिप्ट में फीड है, मैंने गेल पे टाइप किया है तो हाफ कैरेक्टर वाले सारे आपको गलत शो होंगे, तो ये सही होते हुए भी इसलिए यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन मैंने यहाँ पे गलत टाइप ही किया है बल्कि को। उन्हें उन्हें में ये वही आधा न है इसलिए आपको दिख रहा है, क्योंकि बल्कि तो सही गलत टाइप किया था, लेकिन उन्हें सही टाइप करते हुए गलत इसलिए बता रहा है क्योंकि हाफ कैरेक्टर वाले हैं। आईना सही है, आईना भी दिखाया, पूर्ण विराम। इस बार की जगह बारी लिख दिया है और उन्होंने, ये हाफ कैरेक्टर है इसलिए गलत हो रहा है। उन दलों की क्षुद्रता भरी राजनीति की पोल खोली, खोली की जगह मैंने खोजी लिख दिया है, तो ये यहाँ पे दिखा रहा है कि गलत है। जो प्रधानमंत्री गलत लिखा है, प्रधानमंत्री की डिग्री को मुद्दा, मुद्दा की जगह पे मैंने कुछ और लिख दिया है। मुद्दा बनाने की हास्यास्पद, हास्यास्पद ये हाफ कैरेक्टर है इसलिए गलत शो हो रहा है। कोशिश कर रहे, रहे और हैं, हैं पे मैंने बिंदी नहीं लगा है इसलिए यहाँ पे गलत शो हो रहा है। तो चलिए आप बढ़ते हैं डिक्टेशन की। आई होप आपको इतना सा समझ आ गया होगा कि किस प्रकार से चेक होता है। आप अगर पूरा टाइप करेंगे तो ये आपको पूरा शो होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं डिक्टेशन की तरफ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे हैप्पी स्टेनोग्राफी, ये हिंदी स्टेनो का है एंड यहाँ पे एडमिन का इंस्टाग्राम अकाउंट है, तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं वहाँ से। और ये हमारे वाई टी के चैनल्स हैं। और हाँ, यदि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं चेक करते हैं तो जो पीडीएफ भेजी जाती है, जो कि फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो मेंबर नहीं है वो भी मैच कर सकते हैं पीडीएफ से देख करके, यहाँ से लिखें एंड पीडीएफ से मैच करें। और पीडीएफ कहाँ दिया जाता है ये तो आपको पता ही होगा, नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर भी फ्री पीडीएफ की कहाँ भेजी जाती है वहाँ पर भी लिंक दी गई है। और अगर आपको ज्वाइन करना है तो यहाँ से भी डायरेक्ट हमें मैसेज कर सकते हैं, ये ठीक है, यहाँ पे जस्ट क्लिक करें और आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। शरद पवार ने एक बार फिर न केवल विपक्ष बल्कि उन्हें आईना भी दिखाया।
इस बार उन्होंने उन दलों की क्षुद्रता भरी राजनीति की पोल खोली, जो प्रधानमंत्री की डिग्री को मुद्दा बनाने की हास्यास्पद कोशिश कर रहे हैं। इसके पहले शरद पवार कांग्रेस समेत उन दलों को झटका दे चुके हैं जो अदानी मामले में जेपीसी जांच की मांग को लेकर इसके बाद भी आसमान सिर पर उठाए हुए थे कि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की जांच के लिए एक समिति गठित कर दी है। पैरा शरद पवार ने यह सही कहा कि प्रधानमंत्री की डिग्री न तो कोई राजनीतिक मुद्दा हो सकती है और न ही राष्ट्रीय मुद्दा। यह स्वाभाविक है कि उनके इस दो टूक बयान से यदि किसी को सबसे अधिक आघात लगा होगा तो आम आदमी पार्टी और उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना को। यही दोनों पार्टियां हैं जो प्रधानमंत्री की डिग्री को तूल देने में लगी हुई हैं। इसके अलावा कुछ अन्य दल भी हैं जो इस मुद्दे को उछाल देते हैं। जो भी इस व्यर्थ मुद्दे के जरिए अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, वे राजनीतिक दिवालियेपन का ही परिचय दे रहे हैं। पैरा प्रधानमंत्री की डिग्री इसलिए कोई मुद्दा नहीं हो सकती क्योंकि उन्होंने स्वयं को एक सफल राजनेता के रूप में स्थापित करने का काम किया है। देश दुनिया में उनके जैसे न जाने कितने लोग हैं जिन्होंने बिना किसी डिग्री चमत्कारिक सफलता प्राप्त की है। इसमें नेता, उद्यमी, संत, समाज सुधारक, खिलाड़ी, अन्वेषक और अन्य अनेक लोग हैं। पैरा निसंदेह डिग्री की अपनी एक महत्ता है, लेकिन एक सीमा तक ही। प्रतिभा किसी डिग्री की मोहताज नहीं होती। ऐसे भी अनेक उदाहरण हैं जो यह बताते हैं कि डिग्री प्राप्त कर लेने भर से कोई सफल नहीं हो जाता। प्रधानमंत्री की डिग्री को मुद्दा बना रहे दल इससे अनभिज्ञ नहीं हो सकते कि राजनीति में ही न जाने कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने बिना किसी डिग्री सफल शासक, संगठनकर्ता और नेतृत्वकर्ता के रूप में अपनी छाप छोड़ी है। प्रधानमंत्री की डिग्री को तूल दे रहे लोग क्या यह गारंटी देने की स्थिति में हैं कि उनके दलों में जो भी नेता हैं वे सब डिग्रीधारी हैं? यदि नहीं तो फिर यह तमाशा क्यों? पैरा। प्रधानमंत्री की डिग्री का मामला इसलिए और अधिक छिछली राजनीति का पर्याय है क्योंकि उनकी डिग्री सार्वजनिक की जा चुकी है। यह भी किसी से छिपा नहीं कि इस मामले को तूल देते हुए अदालत का दरवाज़ा खटखटाने वालों को न केवल फटकार मिली है, बल्कि उन्हें जुर्माने का भी सामना करना पड़ा है। लगता है इससे ही चिढ़कर वे प्रधानमंत्री की डिग्री का मुद्दा उछालने में लगे हुए हैं। पहले वे उनकी डिग्री दिखाने की मांग कर रहे थे, अब यह कह रहे हैं कि उनकी डिग्री सही नहीं। डिक्टेशन समाप्त हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। और हाँ, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन सुबह छः बजे आपको डिक्टेशन प्रोवाइड किया जाता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। और अगर आप इस डिक्टेशन को टाइप करना चाहते हैं तो मेंबर बन सकते हैं। और अगर आप एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं इन पंद्रह दिनों में तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन कर एक्चुअली होता तो नहीं है, बट अगर आप एसएससी के लिए ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ कंसेशन में, वैसे भी मिनिमम फ़ीस रहती है, लेकिन कुछ कंसेशन में आपको टिल एग्ज़ाम तक मेंबरशिप दे दी जाएगी। धन्यवाद।